हेलो गाइज़, नमस्कार। Nutriveggies चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बनाऊँगी बिल्कुल हेल्दी और टेस्टी नाश्ता, पहले से गुथे हुए गेहूँ के आटे से। सुबह की भागदौड़ में हमें टाइम की बहुत ज़्यादा कमी होती है, तो उस समय हम इस गूथे हुए आटे से बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बना सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को देखते हुए अच्छा लगता है तो आप इसे लाइक कर देना और चैनल सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन भी प्रेस कर लेना। तो शुरू करते हैं। यहाँ पर लिए मैंने बहुत सारी सब्जियाँ, कटी हुई शिमला मिर्च, कटा हुआ गाजर, फूल गोभी, पत्ता गोभी, प्याज, ये ढेर सारी सब्जियाँ ली है। अपने पसंद की सब्जी सीजन के अनुसार जो भी मिलता है आप इसमें ले सकते हो। अब इन सारे सब्जियों को मिक्स कर देते हैं। आप चाहे इसमें पनीर डालिए, सोयाबीन के बड़ी डालिए या फिर कुछ भी डाल सकते हैं। और नमक डाल देंगे और मिक्स कर देंगे। नमक डाल करके पाँच मिनट छोड़ देंगे तो जो एक्सेस वाटर है, पानी है सब्जी के अंदर, वो निकल जाएगा। तो अब यहाँ पर पाँच मिनट हो चुके हैं। इस तरीके का कॉटन का कपड़ा लीजिए और उसमें सारी सब्जियों को डाल लीजिए। अब इस तरीके से दबा दबा करके सारा पानी इसका निकाल देंगे, ताकि जब हम इसे आटे के अंदर भरे तो फटे नहीं और एक्सेस वाटर की वजह से हमारी रेसिपी ख़राब ना हो। तो अब यहाँ पर पानी निकल चुकी है और बचे हुए पानी से आप आटा गूंद सकते हैं या उसे ऐसे भी पी सकते हैं। वो बहुत फ़ायदे की चीज़ है। तो यहाँ पर इसमें हरी मिर्च डाल लेंगे और बहुत सारे मसाले डालने हैं। अजवाइन डाल लेंगे एक चम्मच और डाल लेंगे क्रश किया हुआ भुना हुआ धनिया एक चम्मच, इसे बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। और डाल लेंगे एक चम्मच ओरिगेनो और एक चम्मच चिली फ्लेक्स और डालेंगे यहाँ पर भुना हुआ जीरा का पाउडर और डालेंगे ग्रेट किया हुआ अदरक एक चम्मच, काली मिर्च डाल लेंगे आधी चम्मच और डालेंगे चाट मसाला एक चम्मच। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालना है तो मैंने थोड़ा सा काला नमक डाला है और नॉर्मल नमक डाल लेंगे क्योंकि नमक पहले से डाला हुआ है तो बिल्कुल अंदाज से डालिए। और डालेंगे मुट्ठी भर के धनिया का पत्ता। अब इन सारे सब्जियों को मिक्स कर देंगे। पानी निकालना ज़रूरी है, यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ही अच्छा सब्जी मिक्स होकर के तैयार हो गया है। अब यह है गुथा हुआ गेहूँ का आटा। अब इसकी छोटी छोटी पूरियाँ बेल लेंगे, जैसे हम पूरी बेलते हैं ना उस तरीके से आटा डस्ट कीजिए और छोटे छोटे इसकी लोइयाँ तैयार कीजिए और फिर पूरी की तरह इसे बेल लीजिए।
तो पहले से आटा गूँथ करके तैयार रखेंगे, फिर सुबह सुबह फटाफट इसे नाश्ते में बना सकते हैं। बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा और हेल्दी भी होगा। तो बहुत सारी पूरियाँ मैंने बेल ली है। अब एक इस तरीके से हाथ पर ले लीजिए और एक से डेढ़ चम्मच उसके अंदर अपनी फिलिंग डाल दीजिए और फिर इस तरीके से बीच से पकड़ के एक तरफ़ से सटा देंगे और दोनों तरफ़ से इस तरीके से सटा करके फूल जैसा बना लेंगे। और चारों तरफ़ से जो होल है उसे दबा दबा करके इस तरीके से पैक कर दीजिए। नहीं पैक हो रहा है तो थोड़ा सा पानी लगा दीजिए, फिर अच्छे से पैक हो जाएगा वो। अच्छे से पैक करना ज़रूरी है, नहीं तो हम पानी में डालेंगे तो ये फट सकता है। तो अभी सारे डम्पलिंग को मैंने तैयार कर लिया है। अब डायरेक्ट उबलते हुए पानी में इसे डाल देंगे। आप चाहे तो स्टीम करके भी इसे पका सकते हो, पर पानी में डाल देंगे तो झंझट कम और समय कम लगेगा। ये पाँच मिनट में नाश्ता बन करके हमारा तैयार हो जाएगा। ढक्कन लगा दें और चार से पाँच मिनट के लिए इसे मीडियम फ्लेम पर छोड़ दीजिए। अभी ढक्कन हटा देते हैं। आप देख सकते हैं कलर चेंज हो गया है सारे डम्पलिंग का और बहुत ही परफेक्ट पक करके तैयार हो गया है। तो बिना तेल का नाश्ता इस तरीके से आप ज़रूर बनाना। अब एक एक करके सबको निकाल करके एक प्लेट में रख देंगे। थोड़ी देर इसे ठंडा होने दीजिए, हल्का सा भाप निकलने दीजिए और फिर आप चाहे तो ऐसे भी खा सकते हैं, पर इसमें एक तड़का लगा देते हैं जैसे हम ढोकला में लगाते हैं। तो देसी घी लीजिए, उसमें आधी चम्मच सरसों के दाने, आधी चम्मच जीरा और आधी चम्मच तिल डालेंगे और इसे क्रैकल होने देंगे। अभी ये मसाले क्रैकल हो गए हैं, सूखी लाल मिर्च डाल दीजिए दो और दस से बारह करी पत्ते। गैस का फ्लेम बंद कर दीजिए और तड़का है तैयार हमारा। अब अपनी आटा डम्पलिंग को डालेंगे और तड़के के अंदर मिक्स कर देंगे। आप यहाँ पर चाहे तो गरम मसाला और बहुत सारे हल्दी मिर्ची डाल सकते हैं, पर नाश्ता में हेल्दी बनाना है, सुबह सुबह हेल्दी खाना है तो इसमें बहुत सारे मसाले मैंने नहीं डाला है। अब एक बार मिक्स कर देंगे और फिर गर्मा गर्म इसे केचप के साथ या अपनी मनचाही चटनी के साथ परोसिए। धनिया की पत्ता से गार्निश कर लीजिए। धनिया की चटनी हो या केचप हो, किसी भी चीज़ के साथ खाएँगे तो बहुत ही पसंद आने वाला है। देखने में ही अच्छा लग रहा है तो ट्राई करना और कमेंट बॉक्स में अपने विचार शेयर करना।